सारा जीवन श्रापित श्रापित हर रिष्टा बे नाम कहो और मुझ को ही छलने की खातिर मुरली वाले श्याम कहो तो किसे लिखू मैं प्रेम की पाती कैसे कैसे इनसान हुए और रन भूमी मैं चल करते हो तुम कैसे भगवान हुए अब इसकी कर्ण जो कि हम सब का प्रियोगा शायद इस पर लड़कियां भी सहमत करेंगी कि मन कहता है मन करता है कुछ तो मा के नाम लिखूं और एक मेरी जननी को लिख दूं एक धरती के नाम लिखूं तो प्रश्न बड़ा है मौन खड़ा धरती संताप नहीं देती और धरती मेरी मा होती तो मुझको श्राप नहीं देती और जननी मा को वचन दिया कुंती के लिए कह रहा है कि जननी मा को वचन दिया पांडव का काल नहीं हूँ मैं और जो बेटा गंगा मैं छोड़े उस कुंती का लाल नहीं हूँ मैं सारे जग का तम हरते बेटे का तम ना हर पाए सारे जग का तम हरते बेटे का तम ना हर पाए इंद्र ने विशम से कपट किये बस तुम ही समना कर पाए कि अरजुन की सौगंद की खातिर कुछ पल अधिक रुकेते तुम और श्री कृष्ण के एक इशारे कुछ पल अधिक रुकेते तुम पार्थ पराजित हुआ जो मुझसे तुमको रास नहीं आया और देखके मेरे रन कोशल को कोई पास नहीं आया अरे दो पल जो तुम रुक जाते तो अपना शौर दिखा देता और उस मुरली वाले के सम्मुक अरजुन का शीश गिरा देता कि बेटे का जीवन हरते हो तुम कैसे दिन मान हुए और रन भूमी में चल करते हो तुम कैसे भगवान हुए ये उलाना से वह हमारे मतुरा से दिया जाता है जो की भगवान को नहीं छोड़ा जाता अब आता है तीसरा पत्र अपने गुरु के लिए दो गुरु पहले गुरु द्रोन जिन्होंने पक्षपात की शुरुवात की दूसरे गुरु कौन से थे परशुराम वेरी गुड गुड नौलेज तो पहला लिखते हैं वो अपने गुरु द्रोन के लिए जिसमें एक लाइन बड़ी पसंदद आएगी मेरी भी आगे सुनाऊंगा तो लिखते हैं कि पक्षपात का चक्रवियू क्यों द्रोन नहीं तुमसे तूटा और सर्वशेष्ट अरजुन ही हो यह मोह नहीं तुमसे छूटा तो एक लव्य का लिया अंगूठा मुझको सूत बताते हो अरे खुद दोने मैं जन्म लिया और मुझको जात बताते हो प्रोन नहीं तुमसे टुमसे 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 बताते हो